नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल टेक्निकल Solution में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं एक ऐसी ट्रिक आपको बताने वाला हूँ जिसके इस्तेमाल करने से आप अपने व्हाट्सएप पे किसी का भी स्टेटस देख सकते हैं, लेकिन उसको पता भी नहीं चलेगा, यानी कि उसकी जो व्यूअर लिस्ट है वहाँ पे आपका नाम नहीं आएगा, यानी कि उसको पता नहीं चलेगा कि आपने उसका स्टेटस यहाँ पे देखा है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको आपके मोबाइल में जो फाइल मैनेजर है वहाँ पे आपको जाना होगा। अगर आपके पास कोई भी फाइल मैनेजर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से भी फाइल मैनेजर यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे पास ये माई फाइल्स नाम का फाइल मैनेजर है, तो मैं इसे यहाँ पे ओपन करके लेता हूँ। तो दोस्तों, ये माई फाइल्स नाम का फाइल मैनेजर बहुत ही अच्छा है दोस्तों। अगर आप इसे डाउनलोड करते हो तो ये ट्रिक यहाँ पे डेफिनेटली काम कर जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्योंकि मेरा यहाँ पे कोई भी मेमोरी कार्ड नहीं है। इसकी वजह से दोस्तों मेरा जो व्हाट्सअप का जो सारा डेटा है वो यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज में यहाँ पे स्टोर होता है। तो मैं यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज को ओपन करके लेता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे जाना होगा एंड्रॉयड में, तो मैं यहाँ पे एंड्रॉयड में जाता हूँ। उसके बाद मुझे जाना होगा मीडिया में। उसके बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे जाना है कॉम डॉट व्हाट्सएप पे, और उसके बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे व्हाट्सअप का एक फोल्डर मिल रहा है, तो मैं इसे यहाँ पे ओपन करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे जाना है मीडिया में, तो मैं यहाँ पे मीडिया में गया। तो यहाँ पे दोस्तों हमें व्हाट्सअप का सारा डेटा मिल गया जो हमारे मोबाइल में यहाँ पे स्टोर रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे व्हाट्सअप के wallpaper, gifs, audio, documents, images, profile photos, stickers, videos, ये सारी चीज़ें यहाँ पे रहेगी, लेकिन आपको यहाँ पे स्टेटस का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो व्हाट्सअप के स्टेटस होते हैं वो हिडन होते हैं, यानी कि वो यहाँ पे आपको इजीली फाइल मैनेजर में यहाँ पे नहीं दिखते। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, आपके राइट हैंड साइड के अपर कॉर्नर में जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं वहाँ पे आपको क्लिक करना है, और उसके बाद आपको नीचे सेटिंग का एक ऑप्शन मिल रहा है, आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है शो हिडन सिस्टम फाइल्स। तो दोस्तों ये जो टैब है वो अभी ऑफ है, तो आपको इसे यहाँ पे ऑन करके लेना होगा। इस, इस वजह से क्या होगा दोस्तों, जो भी आपके मोबाइल में जो सिस्टम की जो फाइल्स है जो हिडन है वो यहाँ पे आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे शो हिडन सिस्टम फाइल्स पे यहाँ पे क्लिक करके लेता हूँ और फिर से बैक में चलता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हिडन फोल्डर्स थे यानी कि लिंक्स, स्टेटसेस, ये आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हिडन थे उन पे आपको यहाँ पे, अ, क्रॉस लाइन से ऐसे दिखाई दे रहे, ये आपको पूरा क्लियरली यहाँ पे नहीं दिख रहे, यानी कि ये हिडन फाइल्स है। लेकिन आपने ये जो शो हिडन फाइल्स का जो टैब है इसे एनेबल करने के बाद ये आपके सामने यहाँ पे आ गए। तो आपको यहाँ पे स्टेटसेस पे जाना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सारे स्टेटसेस यहाँ पे देखने को मिलने वाले, और आप यहाँ से अगर स्टेटस देखते हो तो दोस्तों उस आदमी को पता नहीं चलेगा कि आपने उसका स्टेटस यहाँ पे व्यू किया है, और उसके जो व्यूअर लिस्ट है वहाँ पे आपका व्यू भी नहीं आएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप किसी के भी हिडन स्टेटस यहाँ पे देख सकते हो और उसको पता भी नहीं चलेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और दोस्तों ऐसे टेक्नोलॉजी से भरे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, वंदे मातरम।